जय हिंद दोस्तों, Master ji info चैनल पर मैं भवेश कुमार आप सबों का स्वागत करता हूं। दोस्तों आज एक नया बुक स्टार्ट हो रहा है। जी हां दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं लूसेंट की। Lucent samanya Gyan आपको पूरा master ji info YouTube channel पर पढ़ाया जाएगा। दोस्तों अगर आप न्यू एग्जामिनर हैं, अगर आप तैयारी करना स्टार्ट कर चुके किए हैं तो आपके लिए यह रामबाण सीरीज होने वाला है। दोस्तों अगर आप दरोगा की तैयारी कर रहे हो, बीपीएससी की तैयारी कर रहे हो, उसके लिए भी ये रामबाण सीरीज होने वाला है। दोस्तों जितने भी सारे सरकारी एग्जाम है दोस्तों, यहाँ से 75% लगभग प्रश्न आते हैं सभी परीक्षाओं में। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा दोस्तों। पहले सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि विषय सूची क्या है। सबसे पहले जो हम लोग देखेंगे दोस्तों, इतिहास का प्राचीनतम भारत का इतिहास देखने वाले हैं, जिसमें आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत। क्या देखेंगे दोस्तों? प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। इतिहास का पहला चैप्टर है दोस्तों, तो ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि सभी दोस्तों के बीच यह वीडियो पहुंच सके। भारत का इतिहास सबसे पहले स्टार्ट करते हैं। भारत का इतिहास। उत्तर में हिमालय से लेकर दक्षिण में समुद्र तक फैला यह उपमहाद्वीप भारतवर्ष के नाम से जाना जाता है, जिसे महाकाव्य एवं पुराणों में भारतवर्ष कहा गया है। भारत को महाकाव्य तथा पुराणों में भारतवर्ष अर्थात भारत का देश अर्थात भरत का देश की संज्ञा दी गई है। यहाँ के निवासियों को भारतीय अर्थात भारत की संतान कहा गया है। यूनानियों ने भारत को इंडिया कहा। ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि इंडिया भारत को किसने कहा, तो यूनानियों ने भारत को इंडिया कहा तथा मध्यकालीन मुस्लिम इतिहासकारों ने इसे हिंद अथवा हिंदुस्तान कहा। तो भारत को हिंदुस्तान किसने कहा? मध्यकालीन मुस्लिम इतिहासकारों ने हिंद अथवा हिंदुस्तान नाम की भारत को संज्ञा दी थी। ये भी प्रश्न आपसे पूछा जाता है। तो जो प्रश्न बनने वाले हैं मैं भी वो प्रश्न आपको करवाता साथ में चला जाऊंगा दोस्तों। भारत इतिहास के अध्ययन की सुविधा के लिए तीन भागों में बांटा गया है। पहला है प्राचीनतम भारत, दूसरा है मध्यकालीन भारत, तीसरा है आधुनिक भारत। आज हम लोग देखेंगे प्राचीन भारत का इतिहास। क्या देखेंगे दोस्तों? प्राचीन भारत का इतिहास। एक और प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि सबसे पहले इतिहास को तीन खंडों में बांटने का श्रेय किसे जाता है? तो क्रिस्टोपस क्रिस्टोपस सेलियरस को जाता है इतिहास को तीन खंड में बांटने का स्रोत। नेक्स्ट है प्राचीन भारत का इतिहास। पहला है प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत। प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत एवं विषयों की जानकारी मुख्यतः चार स्रोतों से प्राप्त होती है। पहला है धर्म ग्रंथ, दूसरा है ऐतिहासिक ग्रंथ, तीसरा है विदेशियों विवरण, चौथा है पुरातात्विक संबंधी साक्ष्य। तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे धर्म ग्रंथ एवं ऐतिहासिक ग्रंथ से मिलने वाली महत्वपूर्ण जानकारियां।
बात करें दोस्तों, भारत को सर्वप्रथम धर्म ग्रंथ वेद है। भारत का सर्वप्राचीन धर्म ग्रंथ वेद है, जिसके संकलनकर्ता कौन है दोस्तों? जिसके संकलनकर्ता कृष्ण द्वैपायन वेद व्यास हैं। यह भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि वेद के रचयिता कौन है, वेद के संकलनकर्ता कौन है, तो वेद व्यास हैं। यह भी हमें याद रखना है। वेद वसुदेव कुटुंबम का उपदेश देता है। वेद जो है दोस्तों वासुदेव कुटुंबम का उपदेश देता है। भारतीय परंपरा वेदों के नित्य तथा अपौरुषेय मानती है। वेद चार हैं। ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि वेद कितने हैं, तो वेद चार हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इन चारों वेदों को संहिता कहा जाता है। चारों वेदों को क्या कहा जाता है दोस्तों? संहिता कहा जाता है। बात करें दोस्तों ऋग्वेद की, तो चारों वेदों के बारे में हम लोग विशेष रूप से जानेंगे, जो कि काफी बार ऋग्वेद से प्रश्न पूछा जाता है। तो आज हम लोग पहले ऋग्वेद देखेंगे। ऋग्वेद ऋचाओं के क्रमबद्ध ज्ञान के संग्रह को ऋग्वेद कहा जाता है। इसमें दस मंडल होते हैं। ऋग्वेद में दस मंडल, दस सौ अट्ठाईस सूक्त, उसके बाद बात करें दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं होती हैं। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि ऋग्वेद में कितने ऋचाएं हैं, तो ऋग्वेद में दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। इस वेद के ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होत्रा कहते हैं। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि ऋग्वेद को पढ़ने वाले ऋषि को क्या कहते हैं, तो ऋग्वेद के ऋचाओं को पढ़ने वाले ऋषि को होत्रा कहते हैं। इस वेद से आर्य के राजनीतिक प्रणाली और इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है कि आर्यों के बारे में राजनीतिक प्रणाली और आर्यों के इतिहास के बारे में किस वेद से हमें जानकारी मिलती है, तो ऋग्वेद से हमें जानकारी मिलती है। सबसे प्राचीन अगर वेद कहे दोस्तों तो सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद हो जाएगा और सबसे बाद का वेद अथर्ववेद हो जाएगा। ये भी हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे। विश्वामित्र द्वारा रचित ऋग्वेद के तीसरे मंडल में सूर्य देवता सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है। यह प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि ऋग्वेद के किस मंडल में जो है सूर्य देवता यानी कि सावित्री को समर्पित प्रसिद्ध गायत्री मंत्र का उल्लेख है, तो ऋग्वेद के तीसरे मंडल में विश्वामित्र द्वारा रचित गायत्री मंत्र का उल्लेख है। ऋग्वेद के नौवें मंडल में देवता सोम का उल्लेख है। ऋग्वेद के नौवें मंडल में सोम देवता का उल्लेख है। यह भी कई बार प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट है, इसके आठवें मंडल में हस्तलिखित ऋचाओं को खिल कहा गया है। ऋग्वेद के आठवें मंडल में जो हस्तलिखित ऋचाएं हैं दोस्तों उसे क्या कहते हैं? उसे खिल कहते हैं। नेक्स्ट है, चतुर्वर्ण समाज की संकल्पना। चतुर्वर्ण समाज की संकल्पना का आदि स्रोत ऋग्वेद के दसवें मंडल में वर्णित पुरुषसूक्त है, जिसके अनुसार चार वर्ण हैं। कौन सा वर्ण है? तो ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। आदि पुरुष ब्रह्मा के क्रमशः मुख, भुजाओं, जंघाओं तथा चरणों से उत्पन्न हुए हैं। ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि ऋग्वेद के किस मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन है, तो ऋग्वेद के दसवें मंडल में पुरुष सूक्त का वर्णन है, जो चार भागों में बटा हुआ है, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नोट में लिखा हुआ है दोस्तों कि धर्मसूत्र चार प्रमुख जातियों की स्थिति को बतलाता है। धर्मसूत्र चार प्रमुख जातियों की स्थितियों, व्यवसायों, दायित्वों, कर्तव्यों तथा विशेष अधिकारों को स्पष्ट विभेद करता है दोस्तों। अब हम लोग जानेंगे ईसा पूर्व एवं ईस्वी क्या है। ईसा पूर्व और ईस्वी क्या है? तो वर्तमान में प्रचलित ग्रेगोरियन कैलेंडर, ईसाई कैलेंडर यानी कि जूलियन कैलेंडर ईसाई धर्मगुरु ईसा मसीह के जन्म वर्ष के पर आधारित है। जो ये ईसाई कैलेंडर है दोस्तों, ग्रेगोरियन कैलेंडर है, ईसा मसीह के जन्म के आधार पर आधारित कैलेंडर है। ईसा मसीह का जन्म पहले के समय को ईसा पूर्व कहते हैं। ईसा मसीह के जन्म के पहले के समय को ईसा पूर्व, वहीं ईसा मसीह के बाद के जन्म को एडी कहते हैं। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग याद रख सकते हैं। बीसी का कई बार फुल फॉर्म पूछ लिया गया है दोस्तों, तो before the birth of Jesus Christ, ये भी हमें याद रखना है। ईसा पूर्व में वर्षों की गिनती उल्टी दिशा में होती है। जैसे महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था, वहीं इनकी मृत्यु चार सौ तिरासी ईस्वी पूर्व में हुआ था। महात्मा बुद्ध का जन्म पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, वहीं इनकी मृत्यु, महात्मा बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। यानी ईसा मसीह का जन्म के पाँच सौ तिरसठ वर्ष पहले महात्मा बुद्ध का जन्म एवं चार सौ तिरासी वर्ष बाद इनकी मृत्यु हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ईसा मसीह के जन्म तिथि से आरंभ हुआ सन ईस्वी सन कहलाता है। ईसा मसीह के जन्म तिथि से आरंभ हुआ सन ईस्वी सन कहलाता है, एडी कहलाता है। इसे लेटिन भाषा में एडी भी कहा जाता है। एडी यानी एनो डोमिनी, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है in the year of Lord Jesus Christ, in the year of Lord यानी कि जीसस क्राइस्ट। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों। अब हम लोग जानेंगे वामन अवतार। वामन अवतार के तीन पगों का आख्यान प्राचीनतम स्रोत ऋग्वेद है। ठीक है, ऋग्वेद में इंद्र के लिए 250 तथा अग्नि के लिए 200 ऋचाओं की रचना की गई है। नोट है, प्राचीनतम इतिहास के साधनों के रूप में वैदिक साहित्य में ऋग्वेद के बाद शतपथ ब्राह्मण का स्थान मिला है। अब चलते हैं दोस्तों, हम लोग यजुर्वेद के बारे में जानते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सीरीज है दोस्तों, तो ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिएगा। सस्वर पाठ के लिए मंत्रों तथा बलि के समय अनुपालन के लिए नियमों का संकलन यजुर्वेद कहलाता है। यजुर्वेद के पाठकर्ता को अथर्वयु कहते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि यजुर्वेद के जो पाठ करते हैं उसे क्या कहते हैं, तो अथर्वयु कहते हैं। यजुर्वेद में यज्ञों के नियमों एवं विधि विधानों के संकलन मिलता है। यह एक वेद है, यह एक ऐसा वेद है जो गद्य एवं पद दोनों में है। यह भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि कौन सा वेद गद्य एवं पद दोनों में है, तो गद्य और पद दोनों में यजुर्वेद है। कौन सा वेद है? गद्य और पद दोनों में यजुर्वेद है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें दोस्तों, सामवेद।
सामवेद के बारे में चर्चा करें तो सामवेद, साम का शाब्दिक अर्थ होता है गान। साम का शाब्दिक अर्थ होता है गान। इस वेद के मुख्यतः यज्ञों के अवसर में गाए जाने वाली ऋचाओं का संकलन है। इसके पाठकर्ता को उदार्थ कहते हैं। सामवेद के पाठकर्ता को उदार्थ कहते हैं दोस्तों। इसे भारत संगीत का जनक भी कहा जाता है। सामवेद को भारत संगीत का जनक भी कहा जाता है। नोट है, यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिला है। ठीक है, यजुर्वेद तथा सामवेद में किसी भी विशिष्ट ऐतिहासिक घटना का वर्णन नहीं मिला है। अब हम लोग चलते हैं दोस्तों अथर्ववेद के बारे में जानते हैं। अथर्ववेद की बात करें दोस्तों तो अथर्ववेद अथर्वा ऋषि द्वारा रचित इस वेद में कुल 731 मंत्र तथा लगभग 6000 पद हैं। इसके कुछ मंत्र ऋग्वेदिक मंत्रों से भी प्रचलित हैं तथा अथर्ववेद के कन्याओं के जन्म की निंदा की गई है। अथर्ववेद में कन्याओं के जन्म की निंदा की गई है। ऐतिहासिक दृष्टि से अथर्ववेद के महत्व इस बात में है कि इसमें सामान्य मनुष्यों के विचारों तथा अंधविश्वासों का विवरण मिलता है। अथर्ववेद में जो है दोस्तों जादू टोना का वेद कहते हैं और विचारों अंधविश्वासों का विवरण अथर्ववेद में मिलता है। काफ़ी ये इंपॉर्टेंट हो जाता है। पुराणों से संबंधित वंश, पुराणों से संबंधित वंश विष्णु पुराण से संबंधित है मौर्य वंश, विष्णु पुराण से संबंधित है मौर्य वंश। वहीं मत्स्य पुराण से संबंधित है आंध्र सातवाहन वंश। वहीं वायु पुराण से संबंधित है तो वायु पुराण से संबंधित है गुप्त वंश, वायु पुराण से संबंधित है गुप्त वंश। कई बार ये भी प्रश्न पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है पृथ्वी सूक्त अथर्ववेद का प्रतिनिधि सूक्त माना जाता है। इसमें मानव जीवन के सभी पक्षों, गृह निर्माण, कृषि की उन्नति, व्यापारिक मार्गों का गहन खोज, रोग निवारण, समन्वय, विवाह तथा प्रणय गीतों, राजभक्ति, राजा का चुनाव, बहुत से वनस्पति एवं औषधियाँ, शाप वशीकरण, प्रायश्चित, मातृभूमि, महात्म्य आदि का विवरण मिलता है। ठीक है दोस्तों, कुछ मंत्रों में जादू टोना का भी वर्णन इसमें मिलता है। नेक्स्ट है कि अथर्ववेद के परीक्षित के कुरुओं को राजा कहा गया है तथा कुरु देश की समृद्धि का अच्छा चित्रण इससे मिलता है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसमें सभा एवं समितियों को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। अथर्ववेद में सभा और समिति को प्रजापति की दो पुत्रियां कहा गया है। नोट में लिखा है सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद है, वहीं सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। सबसे प्राचीन वेद ऋग्वेद, सबसे बाद का वेद अथर्ववेद है। कई बार क्रम पूछा जाता है दोस्तों, तो क्रम याद रखेंगे ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। इस तरह से क्रम आप याद रख सकते हैं, कई बार क्रम में पूछा जाता है।
नेक्स्ट है, वेदों की भली भांति समझने के लिए छह वेदांगों की रचना की गई है। तो पूछा जाता है दोस्तों कि वेदांग कितने हैं, तो वेदांगों की संख्या छह है। छह कौन सा वेदांग है? शिक्षा, ज्योतिष, कल्प, व्याकरण, नूरक, छंद। ये आपको याद रखना है, ठीक है। शिक्षा, ज्योतिष, कल्प, व्याकरण, नूरक तथा छंद जो हैं छह वेदांग हैं। नेक्स्ट है, वेद चार हैं, वहीं वेदांगों की संख्या छह है, ये भी हमें याद रखना है। भारत ऐतिहासिक कथाओं का सबसे अच्छा क्रमबद्ध विवरण पुराणों से मिलता है। किससे मिलता है? पुराणों से मिलता है। इसके रचयिता लोमहर्ष अथवा इनके पुत्र उग्रश्रवा हैं। अब ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि पुराणों के रचयिता कौन है, तो पुराणों के रचयिता लोमहर्ष और उनके पुत्र जो हैं उग्रश्रवा हैं, ठीक है। पुराणों के रचयिता लोमहर्ष एवं उनके पुत्र उग्रश्रवा हैं। इनकी संख्या अठारह है। पुराणों की संख्या अठारह है। वेद चार, वेदांग छह और पुराणों की संख्या अठारह है, जिनमें से केवल पांच यानी कि मत्स्य पुराण, वायु पुराण, विष्णु पुराण, ब्राह्मण पुराण और भागवत पुराण में ही राजाओं की वंशावली पाई जाती है। अठारह पुराणों में से पांच पुराणों में ही राजाओं की वंशावली पाई जाती है। नोट में लिखा हुआ है दोस्तों, पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण है। पुराणों में मत्स्य पुराण सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक पुराण है, यह भी हमें याद रखना है। एक और जो इम्पोर्टेंट प्रश्न हो जाता है दोस्तों कि ऋग्वेद का नवीनतम मंडल कौन सा है, तो ऋग्वेद का सबसे नवीनतम मंडल पहला मंडल और दसवां मंडल है। वहीं ऋग्वेद का सबसे प्राचीनतम मंडल कौन सा है, तो ऋग्वेद का सबसे प्राचीनतम मंडल सातवां मंडल है, ये भी हमें याद रखना है दोस्तों। बात करें अन्य फैक्ट की, तो बात करें भारत के मूल निवासी किस प्रजाति से संबंधित थे, तो भारत के जो मूल निवासी थे दोस्तों यह द्रविड़ द्रविड़ सभ्यता से संबंधित थे, ठीक है। ऋग्वेद का उपवेद यजुर् आयुर्वेद है, ये भी हमें याद रखना है। ये ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है, जिसकी रचना धंतुवरी ने की थी, ये भी हमें याद रखना है। टोटल जो पांच वेद कहलाते हैं दोस्तों, पांचवें वेद की संज्ञा महाभारत को दी गई है। वेद चार हैं, लेकिन पांचवां वेद की संज्ञा महाभारत को दी गई है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि महाभारत युद्ध कितने दिन चला था, तो महाभारत युद्ध अठारह दिन चला था। महाभारत युद्ध अठारह दिन चला था, यह भी हमें याद रखना है। बात करें ऋग्वेद का उपवेद आयुर्वेद है और इसकी रचना धंतवरी ने की थी। वहीं ऋग्वेद का सबसे पवित्र नदी पूछे तो ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी सरस्वती नदी को कहा गया है। ऋग्वेद में कितने ब्राह्मण हैं, तो ऋग्वेद में कितने ब्राह्मण हैं, तो दो ब्राह्मणों का उल्लेख है, ठीक है। नेक्स्ट फैक्ट की बात करें दोस्तों, इसमें आगे चलते हैं। अधिकतर पुराण सरल संस्कृत श्लोक में लिखे गए हैं। स्त्रियां तथा शूद्र जिन्हें वेद पढ़ने की अनुमति नहीं थी, वे सभी पुराण सुन सकते थे। पुराणों का पाठ पुजारी मंदिरों में किया करते थे। नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, स्त्री का सर्वाधिक गिरी हुई स्थिति मित्रयानी संहिता से प्राप्त होती है, जिसमें जुआ और शराब की भांति स्त्री को पुरुष का तीसरा मुख्य दोष बताया गया है। नेक्स्ट है, शतपथ ब्राह्मण में स्त्री का पुरुष का अर्धांगिनी कहा गया है। शतपथ ब्राह्मण में स्त्री को पुरुष का अर्धांगिनी कहा गया है। स्मृति ग्रंथों के अनुसार सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक मनुस्मृति को मानी जाता है। सबसे प्राचीन एवं प्रमाणिक जो है स्मृति ग्रंथ है मनुस्मृति, ठीक है। यह शुंग काल के मानव ग्रंथ है, ठीक है, शुंग काल के मानक ग्रंथ है। नारद स्मृति गुप्त युग के विषय में जानकारी प्रदान करता है। नेक्स्ट है, जातक में बुद्ध के पुनर्जन्म का उल्लेख है। काफी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, कई बार यह प्रश्न पूछा गया है। जातक में बुद्ध के पुनर्जन्म का उल्लेख है। पूछा जाता है कि बुद्ध के पुनर्जन्म का उल्लेख किसमें है, तो जातक में, ठीक है। हीनयान का प्रमुख जो ग्रंथ है उसे कथावस्तु कहते हैं। हीनयान का प्रमुख जो ग्रंथ है उसे कथावस्तु कहते हैं, जिसमें महात्मा बुद्ध का जीवन चरित्र अनेक कथानकों के साथ वर्णित है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जैन साहित्य के आगम कहा जाता है। जैन साहित्य को क्या कहा जाता है दोस्तों, तो जैन साहित्य को आगम की संज्ञा दी गई है। वहीं नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, जैन साहित्य को आगम कहा गया है। जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र कहा जाता है। प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास किसे कहते हैं, तो जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास कल्पसूत्र को कहा जाता है और जैन साहित्य को आगम के नाम से भी जाना जाता है। जैन ग्रंथों में भगवती सूत्र में महावीर की जीवन कृतियों तथा अन्य समकालिकों के साथ उनके संबंधों का विवरण है, ठीक है। नेक्स्ट है, अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य हैं या कौटिल्य हैं या विष्णुगुप्त हैं, यानी कि इनका ही नाम है अर्थशास्त्र के लेखक चाणक्य, कौटिल्य या विष्णुगुप्त हैं। यह जो थे दोस्तों पंद्रह अधिकरणों में विभाजित है। ये काफी लाइन इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। अर्थशास्त्र पंद्रह अधिकरणों में एक सौ अस्सी प्रकरणों में विभाजित है। इससे मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी मिलती है, ठीक है। ये अर्थशास्त्र पुस्तक किस पर आधारित है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो अर्थशास्त्र जो पुस्तक है दोस्तों राजनीति शास्त्र पर आधारित पुस्तक है। अर्थशास्त्र के लेखक कौटिल्य, चाणक्य या विष्णुगुप्त हैं। अर्थशास्त्र पंद्रह अधिकरणों में एक सौ अस्सी प्रकरणों में विभाजित है और इससे मौर्य काल के इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है, ठीक है। चंद्रगुप्त मौर्य का प्रधानमंत्री अगर पूछे दोस्तों तो चाणक्य, कौटिल्य और विष्णुगुप्त थे। चंद्रगुप्त मौर्य अगर राजा बने थे तो यही चाणक्य, कौटिल्य, विष्णुगुप्त की ही मदद से। नेक्स्ट है, संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध लिखने का सर्वप्रथम जो प्रयास किया था यह कल्हण द्वारा किया गया था। संस्कृत साहित्य में ऐतिहासिक घटनाओं को क्रमबद्ध लिखने का सर्वप्रथम प्रयास कल्हण के द्वारा किया गया था। कल्हण द्वारा रचित पुस्तक कौन सा है, ये कई बार पूछा गया है। राजतरंगिणी पुस्तक। राजतरंगिणी पुस्तक का जो रचयिता है वह कल्हण है, जिसमें सर्वप्रथम बार संस्कृत साहित्य का प्रयोग किया गया था। नेक्स्ट है दोस्तों कि राजतरंगिणी में किसका वर्णन है? तो कश्मीर का इतिहास का वर्णन राजनीति नामक ग्रंथ में है। राजनीति नामक ग्रंथ में जो है दोस्तों कश्मीर का इतिहास है। राजतरंगिणी नामक पुस्तक में कश्मीर के इतिहास का वर्णन है। कश्मीर के लोहार वंश के बारे में जानकारी इससे मिलती है। नेक्स्ट है अरबों के सिंध विजय का वृत्तांत चचनामा नामक पुस्तक से मिलता है। अरबों के सिंध विजय का वृत्तांत चचनामा नामक पुस्तक से मिलता है। चचनामा नामक पुस्तक के लेखक अली अहमद है। कई बार प्रश्न ये पूछा गया है। अरबों का सिंध विजय का वृत्तांत चचनामा नामक पुस्तक से मिलता है और इनके लेखक अली अहमद हैं। नेक्स्ट है अष्टाध्यायी, काफी इंपॉर्टेंट ये भी पुस्तक है दोस्तों। अष्टाध्यायी संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक है। अष्टाध्यायी संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक है के लेखक पाणिनि को कहा जाता है। अष्टाध्यायी के लेखक पाणिनि हैं और यह संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक है। इससे मौर्य वंश के पहले इतिहास यानी कि मौर्य वंश के पहले के इतिहास तथा मौर्य युगीन राजनीतिक व्यवस्था की जानकारी प्राप्त होती है। नेक्स्ट है कात्यायन की गार्गी संहिता एक ज्योतिष ग्रंथ है। कात्यायन की जो गार्गी संहिता है दोस्तों एक ज्योतिषी ग्रंथ है, फिर भी इसमें भारत पर होने वाले यवन आक्रमण का भी उल्लेख इसमें किया गया है। नेक्स्ट है पतंजलि पुष्यमित्र शुंग का पुरोहित था। कई बार यह भी प्रश्न पूछा गया है कि पतंजलि जो था दोस्तों किसके पुरोहित थे, तो पुष्यमित्र शुंग के पुरोहित थे। इनके महाभाष्य से शुंगों के इतिहास के बारे में पता चलता है। तो महाभाष्य नामक जो है काव्यखंड किसने लिखा था, तो पतंजलि ने लिखा था और इसमें शुंग वंश के बारे में जानकारी मिलती है दोस्तों। नेक्स्ट है विदेशी यात्रियों से मिलने वाली प्रमुख जानकारियां। विदेशी यात्रियों से मिलने वाली प्रमुख जानकारियां, इसमें हम लोग यूनानी रोमन लेखक देखेंगे, चीनी लेखक देखेंगे और अरबी लेखक देखेंगे। तो चलते हैं दोस्तों, स्टार्ट करते हैं। विदेशी यात्रियों से मिलने वाली प्रमुख जानकारियां यूनानी रोमन लेखक से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आया टेसियस। टेसियस ईरान का राजवेद था। टेसियस ईरान का राजवेद था। भारत के संबंध में इसका विवरण आश्चर्यजनक कहानियों के परिपूर्ण होने का कारण अविश्वसनीय है, यानी कि विश्वास नहीं किया जा सकता इस पे। नेक्स्ट है हेराडोटस, काफी प्रचलित नाम है दोस्तों। हेराडोटस को इतिहास का पिता कहते हैं। हेराडोटस को इतिहास का पिता कहते हैं। इसने अपनी पुस्तक हिस्टोरिका, हेराडोटस ने अपनी पुस्तक हिस्टोरिका में 5वीं शताब्दी ईसा पूर्व के भारत, फारस, ईरान का संबंध का वर्णन किया है, परंतु इसका विवरण भी अनुश्चुतियों और अफवाहों पर आधारित है। इतिहास के पिता हेराडोटस को कहते हैं। हेराडोटस ने हिस्टोरिका नामक पुस्तक की रचना की थी, ये भी पूछा जाता है। नेक्स्ट है तीसरा नंबर तीसरा नंबर जो है दोस्तों सिकंदर। सिकंदर के बारे में जानते हैं। सिकंदर के साथ आने वाले लेखकों में से निरियाकस, आनेसिक्रेटस, आनेसिक्रेटस, ओस्टियोबुलस के विवरण का अधिक प्रमाणिक और विश्वसनीय है। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि सिकंदर के साथ आने वाले लेखक कौन थे, तो निरियाकस, आनेसिक्रेटस तथा ऑस्टियोबुलस। नेक्स्ट है दोस्तों मेगास्थनीज, जो काफी चर्चित नाम है। मेगास्थनीज यह सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। मेगास्थनीज जो था दोस्तों सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था, जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। यह वही चंद्रगुप्त है दोस्तों जिसने मौर्य वंश की स्थापना की थी। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में मेगास्थनीज आया था, जो कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। दोस्तों दोस्तों इसने अपनी पुस्तक इंडिका में मौर्ययुगीन समाज और संस्कृति का विवरण किया है। तो काफी बार ये भी प्रश्न पूछा गया है, इंडिका पुस्तक के लेखक कौन है, तो इंडिका पुस्तक के लेखक मेगास्थनीज हैं। नेक्स्ट है दोस्तों डाइमेकस। डाइमेकस डाइमेकस यह सीरियन नरेश ओंतियोकस का राजदूत था। डाइमेकस ओंतियोकस का राजदूत था, जो बिंदुसार के राज दरबार में आया था। डाइमेकस जो था दोस्तों ये बिंदुसार के दरबार में आया था। इसका विवरण मौर्य युग से संबंधित है। तो ये भी प्रश्न पूछा जाता है बिंदुसार के दरबार में कौन आया था, तो बिंदुसार के दरबार में डाइमेकस आया था। नेक्स्ट है डायनोसियस। डायनोसियस की बात करें दोस्तों तो डायनोसियस अशोक के दरबार में आया था। यह मिस्र नरेश टॉलमी फिलेडेल्फस का राजदूत था और यह अशोक के राज दरबार में आया था। तो अशोक के राज दरबार में आने वाले थे डायनोसियस। कौन थे दोस्तों? यूरोपियन कौन थे? डायनोसियस। नेक्स्ट है टॉलमी के बारे में जानते हैं दोस्तों। टॉलमी इसने दूसरी शताब्दी में भारत का भूगोल नामक पुस्तक लिखा था। भारत का भूगोल नामक पुस्तक टॉलमी ने लिखा था। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट है प्लिनी। प्लिनी इसने प्रथम शताब्दी में नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक की रचना की। प्लिनी ने जो है दोस्तों नेचुरल हिस्ट्री नामक पुस्तक की रचना की। इसमें भारतीय पशुओं, पेड़ पौधों, खनिज पदार्थों आदि के बारे में विशेष विवरण मिलता है। ये भी हमें याद रखना है। चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर। वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लूसेंट का महा एपिसोड ये चल रहा है दोस्तों। पूरा लूसेंट जो है आपको एक मंथ में ख़त्म किया जाएगा। एक मंथ में पूरा लूसेंट का निचोड़ आपके पास पेश किया जाएगा। पेरिपल्स ऑफ the इरिथ्रिस, कई बार ये बीपीएससी में भी प्रश्न पूछा गया है कि पेरिपल्स ऑफ the इरिथ्रिस इस पुस्तक के लेखक कौन हैं, तो इस पुस्तक के लेखक के बारे में कोई भी जानकारी उपलब्ध नहीं है, तो इस पुस्तक के लेखक अज्ञात हैं। ठीक है, यह लेखक करीब करीब 80 ईस्वी में हिंद महासागर की यात्रा पर आया था। इसने उस समय को भारत के बंदरगाहों तथा व्यापारिक वस्तुओं के बारे में जानकारी दी है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है पेरिपल्स ऑफ the इथ्रिस, इसके लेखक अज्ञात हैं।
नेक्स्ट हम लोग चलते हैं चीनी लेखक के बारे में बात करते हैं। चीनी लेखक में सबसे पहला लेखक का नाम आता है दोस्तों फाहियान। फाहियान यह चीनी यात्री गुप्त नरेश चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आया था। चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में फाहियान जो चीनी यात्री आया था दोस्तों, इसने अपने विवरण में मध्य प्रदेश के समाज एवं संस्कृति का वर्णन किया है। तो चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में फाहियान आया था और इसने अपने विवरण में मध्य प्रदेश समाज और संस्कृति के बारे में वर्णन किया है। इसने मध्य प्रदेश की जनता को सुखी और समृद्ध बताया है। यह चौदह वर्षों तक भारत में रहा था। यह भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि फाहियान कितने वर्षों तक भारत में रहा, तो फाहियान चौदह वर्षों तक भारत में रहा था। नेक्स्ट है संयुगन। संयुगन के बारे में चर्चा करें दोस्तों, यह 518 ईस्वी में भारत आया। इसने अपने तीन वर्षों की यात्रा में बौद्ध ग्रंथ प्राप्तियों की एकत्रित किया था। नेक्स्ट है दोस्तों ह्वेन सॉन्ग। ह्वेन सॉन्ग यह हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था। ह्वेन सॉन्ग छह सौ उनतीस ईस्वी में चीन से भारतवर्ष के लिए प्रस्थान किया और लगभग एक वर्ष की यात्रा के बाद सर्वप्रथम वह भारत राज्य के कपीसा पहुंचा था। ह्वेन सॉन्ग जो है दोस्तों पंद्रह वर्षों तक भारत में रहा था, यह भी प्रश्न पूछा जाता है। भारत में पंद्रह वर्षों तक ह्वेन सॉन्ग रहा और 645 ईस्वी में चीन लौट गया। ठीक है, नेक्स्ट है वह बिहार के नालंदा जिला में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने तथा भारत की बौद्ध ग्रंथों को एकत्र कर ले जाने के लिए भारत आया था। ठीक है, तो नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन करने वाला पहला चीनी कौन था, तो ह्वेन सॉन्ग था। इसने भ्रमण का, इसके भ्रमण का जो पुस्तक है दोस्तों वृत्तांत है, इसे सीयूकी कहते हैं। तो सीयूकी नामक ग्रंथ के लेखक कौन है, तो ह्वेन सॉन्ग है। ह्वेन सॉन्ग ने सीयूकी नामक प्रसिद्ध पुस्तक की रचना की जिसमें 138 देशों के विवरण मिलता है। इसने हर्षकालीन समाज, धर्म तथा राजनीति के बारे में वर्णन किया है। क्योंकि ह्वेन सॉन्ग जो है दोस्तों हर्षवर्धन के शासनकाल में आया था, इसलिए इसने हर्षकालीन इतिहास के बारे में भी काफ़ी चर्चा सीयूकी नामक पुस्तक में किया है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसके अनुसार सिंध का राजा शूद्र था। सिंध, सिंध का राजा शूद्र था। ह्वेनसोंग ने बुद्ध की प्रतिमा के साथ साथ सूर्य और शिव की प्रतिमाओं का भी पूजन किया था। ह्वेनसोंग ने दोस्तों बुद्ध की प्रतिमा की पूजा साथ में सूर्य और शिव की भी प्रतिमाओं की पूजा किया था। नेक्स्ट है, ह्वेनसोंग के अध्ययन के समय नालंदा विश्वविद्यालय का कुलपति आचार्य शीलभद्र थे। ह्वेनसोंग जब पटना विश्वविद्यालय में, नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन कर रहा था दोस्तों, तभी वहाँ के आचार्य यानी कि नालंदा विश्वविद्यालय के आचार्य शीलभद्र थे। यह विश्वविद्यालय बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। यह विश्वविद्यालय बौद्ध दर्शन के लिए प्रसिद्ध था। नेक्स्ट है चीनी यात्री इत्सिंग। इत्सिंग जो था दोस्तों सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया था। इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया है। इत्सिंग ने सातवीं शताब्दी के अंत में भारत आया और इसने अपने विवरण में नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय तथा अपने समय के भारत का वर्णन किया है।
नेक्स्ट है अरबी लेखक। अरबी लेखक के बारे में जानते हैं दोस्तों। अरबी लेखक में सबसे पहला आता है अलबरूनी। अलबरूनी यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि अलबरूनी किसके साथ में भारत आया था, तो अलबरूनी मोहम्मद गजनवी के साथ में भारत आया था। अरबी में लिखी गई पुस्तक इसका जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। किताबुल हिंद नामक पुस्तक के लेखक अलबरूनी है। किताबुल हिंद को ही तहकीक ए हिंद भी कहते हैं, या हिंदी नाम इसका भारत की खोज भी है। तो किताबुल हिंद या तहकीक ए हिंद या भारत की खोज नामक पुस्तक की रचना अलबरूनी ने की थी और यह महमूद गजनवी के साथ भारत आया था। दोस्तों आज के इतिहासकारों के लिए यह एक महत्वपूर्ण स्रोत है। यह एक विस्तृत ग्रंथ है जो धर्म और दर्शन, त्योहारों, खगोल विज्ञान, कीमिया, रीति रिवाजों तथा प्रथाओं, सामाजिक जीवन, भारतौल तथा मापन विधियां, मूर्तिकला, कानून, मापतंत्र, विज्ञान आदि के विषयों पर आधार पर 80 अध्यायों में विभाजित है। ठीक है, इसमें राजपूत कालीन समाज, धर्म, रीति रिवाज, राजनीतिक आदि पर सुंदर सा प्रकाश डाला गया है। तो इस सेशन से जो पूछा जाता है दोस्तों कि अलबरूनी नामक व्यक्ति की जो लिखे थे, अरबी में लिखा गया एक पुस्तक था किताबुल हिंद, इसे ही तहकीक हिंद कहते हैं या भारत की खोज कहते हैं। अलबरूनी मोहम्मद गजनी के साथ भारत आया था, ये प्रश्न इससे पूछा जाता है। नेक्स्ट है सेकेंड, इब्न बतूता के बारे में बात करें दोस्तों तो इब्न बतूता मोरक्को यात्री था। इब्न बतूता जो था दोस्तों, इसने अरबी भाषा में लिखा गया उसका यात्रा वृत्तांत रहेला था। कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि रहेला नामक यात्रा वृत्तांत किसका है, तो इब्न बतूता का है। इब्न बतूता जो था दोस्तों, यह चौदहवीं शताब्दी में भारतीय उपमहाद्वीप सामाजिक तथा सांस्कृतिक जीवन के विषयों पर बहुत ही प्रचुर तथा सबसे रोचक जानकारियाँ देता है। 1333 ईस्वी में दिल्ली पहुंचने पर इसके विद्वत्ता से प्रभावित होकर सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक, जिसे एमबीटी के नाम से जाना जाता है दोस्तों, इसने दिल्ली का इसे काजी नियुक्त किया था। इब्न बतूता मोरक्को यात्री था। इब्न बतूता की यात्रा वृत्तांत रहेला है। इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था। इब्न बतूता को मोहम्मद बिन तुगलक ने दिल्ली का काजी नियुक्त किया था। इब्न बतूता 1333 में दिल्ली पहुंचा था। ये सब प्रश्न इससे पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, अन्य लेखक में तारानाथ है। अन्य लेखक में पहला जो लेखक है तारानाथ है। यह एक तिब्बती लेखक है। इसने कयंगूर तया तयंगूर नामक ग्रंथ की रचना की। इसने भारत इतिहास के बारे में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है मार्को पोलो। मार्को पोलो तेरहवीं शताब्दी के अंत में पांड्य देश की यात्रा पर आया था। इसका विवरण पांड्य इतिहास के अध्ययन के लिए काफ़ी उपयोगी है। नेक्स्ट है पुरातत्व संबंधी साक्ष्य से मिलने वाली जानकारियाँ। पुरातत्व संबंधी साक्ष्य से मिलने वाली जानकारियों में पहला है 1400 ईस्वा पूर्व में अभिलेख बोगज कोई अभिलेख है, जिसे एशिया माइनर से भी, एशिया माइनर नामक अभिलेख भी कहते हैं। इसमें वैदिक देवता मित्र, वरुण, इंद्र, नासत्य के बारे में जानकारी मिलती है। तो कई बार ये प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि एशिया माइनर अभिलेख, जिसे बोगज कोई अभिलेख है, इसमें सर्वप्रथम वैदिक देवताओं का विवरण मिलता है, जिसमें चार देवताओं का उल्लेख है, इंद्र, मित्र, वरुण, नासत्य। कई बार पूछा जाता है दोस्तों इनमें से किसका इसमें उल्लेख नहीं है, इस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। तो याद रखेंगे बोगज कोई अभिलेख यानी कि एशिया माइनर अभिलेख में चार वैदिक देवताओं का वर्णन है, मित्र, वरुण, इंद्र, नासत्य। नेक्स्ट चैप्टर की बात करें दोस्तों, नेक्स्ट जो है मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का प्रमाण। मध्य भारत में भागवत धर्म विकसित होने का प्रमाण यवन राजदूत हेलियोडोरस के वेग वेसनगर विदिशा गरुड़ स्तंभ लेख से प्राप्त होता है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुफा अभिलेख से मिलता है। सर्वप्रथम दुर, दुर्भिक्ष का जानकारी देने वाला अभिलेख सोहगोड़ा अभिलेख है। इसमें अभिलेखों में संकटकाल के उपयोग हेतु खाद्यान्न सुरक्षित करने का उल्लेख भी किया गया है। नेक्स्ट है सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण की जानकारी मिलती है भीतरी स्तंभ लेख से। सर्वप्रथम प्रश्न पूछे कि सर्वप्रथम हूण आक्रमण की जानकारी किससे मिलती है, तो भीतरी स्तंभ लेख से। सर्वप्रथम हूण आक्रमण की जानकारी भीतरी स्तंभ लेख से मिलती है। और ये भी प्रश्न पूछा जाता है दोस्तों कि सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुफा अभिलेख से मिलता है। सर्वप्रथम भारतवर्ष का जिक्र हाथी गुफा अभिलेख से मिलता है। वहीं सर्वप्रथम भारत पर होने वाले हूण आक्रमण का जो उल्लेख है दोस्तों भीतरी स्तंभ लेख से प्राप्त होता है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट है दोस्तों सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य। सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य एरन अभिलेख से प्राप्त हुआ है। सती प्रथा के पहला लिखित साक्ष्य जो है जो दोस्तों यह एरन अभिलेख से प्राप्त हुआ है, जिसके जो शासक थे भानुगुप्त शासक थे। भानुगुप्त शासक थे तभी सती प्रथा का पहला लिखित साक्ष्य प्राप्त हुआ है एरन अभिलेख से। ठीक है, एरन अभिलेख किसके शासनकाल में लिखा गया था, तो भानुगुप्त नामक शासक के शासनकाल में। नेक्स्ट है सातवाहन राजाओं का पूरा इतिहास उनके अभिलेखों के आधार पर लिखा गया है। रेशम बुनकरों की श्रेणियों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से प्राप्त हुआ है। रेशम बुनकरों की श्रेणियों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से प्राप्त हुआ है। कई बार यह भी प्रश्न पूछा गया है। नेक्स्ट है कश्मीर के नवपाषाणकालीन पुरास्थल बुर्जहोम के गड्ढा घर से प्राप्त हुए हैं। ये भी प्रश्न कई बार पूछा गया है कि कश्मीर का जो है नवपाषाणकालीन पुरास्थल बुर्जहोम से गड्ढा घर का साक्ष्य मिला है। इनमें उतरने के लिए सीढ़ियां होती थी।
तो सबसे पुराना बुर्जहोम यानी कि गड्ढा घर का साक्ष्य कहाँ से मिला है दोस्तों? तो यह कश्मीर से मिला है, जिसमें उतरने के लिए सीढ़ियाँ भी हुआ करती थी। नेक्स्ट है, प्राचीनतम सिक्के को आहत सिक्के कहा जाता था। इसी को साहित्य में कासापर्ण भी कहा गया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि प्राचीनतम सिक्के को क्या कहा जाता था? प्राचीनतम सिक्के को आहत सिक्के के नाम से जाना जाता था। नेक्स्ट है, सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख किसने लिखे थे? तो सर्वप्रथम जो था दोस्तों सिक्कों पर लेख लिखने वाले शासक थे यवन शासक। सर्वप्रथम सिक्कों पर लेख लिखने वाले शासक थे यवन शासक। नेक्स्ट है, समुद्रगुप्त को वीणा बजाती हुई मुद्रा पर वाले सिक्के पर एवं संगीत प्रेमी होने का प्रमाण मिलता है। समुद्रगुप्त का जो सिक्का था दोस्तों उस पे समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए दिखाया गया है। इससे यह पता चलता है कि समुद्रगुप्त संगीत प्रेमी था। नेक्स्ट है, अरुकेमेडु। अरुकेमेडु जिसे पुदुचेरी के निकट से रोमन सिक्के भी प्राप्त हुए हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, सबसे पहले भारत के संबंध बर्मा यानी कि म्यांमार, जो स्वर्ण भूमि के नाम से भी जाना जाता है दोस्तों, वर्तमान में इसका नाम म्यांमार है। उसके बाद मलाया जिसे स्वर्ण द्वीप भी कहते हैं दोस्तों, कंबोडिया और जावा से स्थापित हुए थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, महत्वपूर्ण अभिलेख, इससे कई बार प्रश्न पूछा गया है दोस्तों, तो इसे रट जाना है। ठीक है, रट जाना है आपको, कई बार इससे प्रश्न पूछा गया है। हाथी गुफा अभिलेख, जिसे तिथि रहित अभिलेख यानी कि इसमें तिथि नहीं है दोस्तों, हाथी गुफा अभिलेख कलिंग राज खारवेल का अभिलेख है, कई बार एग्जाम में ये पूछा गया है। जूनागढ़ जिसे गिरनार अभिलेख भी कहते हैं, इसके लेखक रुद्रदामन थे। रुद्रदामन के शासनकाल में यह लिखा गया था। नासिक अभिलेख की बात करें दोस्तों तो नासिक अभिलेख के शासक थे गौतमी श्री बल्लभी। गौतमी श्री बल्लभी जो थे दोस्तों, यह जो था जुन नासिक अभिलेख के शासक थे। नेक्स्ट है प्रयाग स्तंभ लेख। प्रयाग स्तंभ लेख के, के शासक कौन थे? समुद्रगुप्त। प्रयाग स्तंभ लेख के शासक थे समुद्रगुप्त। वहीं एहोल अभिलेख के शासक थे पुलकेशियन द्वितीय। एहोल अभिलेख के शासक थे पुलकेशियन द्वितीय। वहीं मंदसौर अभिलेख के शासक थे मालवा नरेश यशोवर्मन। मंदसौर अभिलेख के शासक मालवा नरेश यशोवर्मन थे। नेक्स्ट है ग्वालियर अभिलेख। ग्वालियर अभिलेख के शासक थे प्रतिहार नरेश भोज। ग्वालियर अभिलेख के शासक प्रतिहार नरेश भोज थे। वहीं भीतरी एवं जूनागढ़ अभिलेख के शासक स्कंदगुप्त थे। भीतरी व जूनागढ़ अभिलेख के शासक स्कंदगुप्त थे। नेक्स्ट है दोस्तों कि देवपारा अभिलेख। देवपारा अभिलेख की बात करें तो देवपारा जो अभिलेख है बंगाल के शासक विजयसेन के शासनकाल में लिखा गया था। नोट में बात करें दोस्तों, अभिलेखों का अध्ययन इपिग्राफी कहलाता है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि अभिलेखों का अध्ययन क्या कहलाता है, तो अभिलेखों का अध्ययन इपिग्राफी कहलाता है। उत्तर भारत के मंदिरों की कला की शैली को नागर शैली के नाम से जाना जाता है एवं दक्षिण भारत के मंदिरों की कला को द्रविड़ शैली के नाम से जाना जाता है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है दोस्तों कि उत्तर भारत के मंदिरों की शैली नागर शैली है, वहीं दक्षिण भारत के मंदिरों की शैली द्रविड़ शैली है। ठीक है, दक्षिणापथ के मंदिरों के निर्माण में नागर और द्रविड़ दोनों शैलियों का प्रभाव पड़ा है, अतः इसे बेसर शैली कहते हैं। तो मध्य भारत की जो मंदिरों की शैली है दोस्तों, इसे बेसर शैली के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है पंचायतन शब्द का मंदिर। पंचायतन शब्द मंदिर की रचना शैली से संबंधित है। यह मंदिर तब पंचायतन शैली कहलाता है जब मुख्य मंदिर चार सहायक मंदिरों से घिरा हुआ है। पंचायतन मंदिर का उदाहरण कई बार ये प्रश्न पूछा गया है दोस्तों। पंचायतन मंदिर का उदाहरण है कंदरिया महादेव का मंदिर। पहला ऑप्शन यही रहता है, खजुराहो का कंदरिया महादेव का मंदिर पंचायतन मंदिर का उदाहरण है। कई बार ये प्रश्न पूछा गया है कि पंचायतन मंदिर का उदाहरण है कंदरिया महादेव मंदिर जो कि खजुराहो में है, वहीं ब्रह्मेश्वर मंदिर जो कि भुवनेश्वर में है, ब्रह्मेश्वर मंदिर भुवनेश्वर में है, लक्ष्मण मंदिर जो कि खजुराहो में है, लिंगराज मंदिर जो कि भुवनेश्वर में है, दशावतार मंदिर जो कि देवगढ़ उत्तर प्रदेश में है, वहीं गाडेश्वर मंदिर महाराष्ट्र में जो है दोस्तों, यह पंचायतन मंदिर का साक्ष्य इससे प्राप्त हुआ है। चलते हैं दोस्तों, हम लोग अभी अभी हम लोगों ने देखा लुसेंट सामान्य अध्ययन के, लुसेंट samanya gyan के चैप्टर नंबर फर्स्ट, जिसमें प्राचीन भारत इतिहास के स्रोत का वर्णन है। आशा करता हूं कि आज का ये क्लास आपको अच्छा लगा होगा। क्लास अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस क्लास का पीडीएफ पाने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो पूरा लुसेंट आपको 30 दिन का टारगेट है, दिया गया है। 30 दिन में आपको पूरा लुसेंट समाप्त कर दिया जाएगा। तो आज का ये क्लास कैसा लगा एक बार कमेंट करके जरूर बताएं दोस्तों। कोई भी कंफ्यूजन, कोई भी सवाल आपके लिए अगर हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करें, तुरंत उसका जवाब दिया जाएगा दोस्तों। तो जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।